सब्सक्राइब किजिए टोटल नया गयान चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नलोज वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हलो दोस्तो टोटल नया गयान चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं दोस्तो यहां पर देख सकते हैं हमारे पश्रीज में एक पडाइप ऍवरट करने दोस्तो पेएक स्थृट हो जैसे कि यहां देख सकते हैं दोस्तो यहां टोस्तो अपर पत्ट होना सब्सक्रीर चुका है यहाँ पर आप देख सकते हैं T.71 का एक नया A4TA अपडेट यहाँ पर रॉल आउट होना स्टार्ट हो चुका है Realme 5 Series में तो दोस्तो इसका अपडेट का साइज यहाँ पर आप देख सकते हैं 188 MB का है और दोस्तो इसमें क्या क्या fix किये गए है दोस्तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ज्यादा कोई changes नहीं है इस FOT अपडेट में सिर्फ यहाँ पर कुछ problem fix की गई है इसू fix की गई है और दोस्तो system stability को improve किया गया है तो दोस्तो यहाँ पर एक खुसखबरी भी हो सकती है यहाँ पर Realme 5 Series को Realme UI 2.0 का यहाँ पर update देखने को मिल सकता है जल्दी क्योंकि दोस्तो Realme जब किसी devices को यहाँ पर नएन A4T update देना start कर देता है यानि दोस्तो इस device के उपर उन्हों का पुरा ध्यान भी रहता है focus भी रहता है जिसके वज़ा से दोस्तो यहाँ पर A4T update मिलना जो start होता है उसके बाद यहाँ पर Android 11 भी मिल सकता है दोस्तो लेकिन यहाँ पर अभी कुछ नहीं कर सकते हैं इसके बारे में कोई भी information नहीं आई है दोस्तो जैसे इसका information आएगा मैं आपको बताऊंगा और दोस्तो इस update के बाद क्या-क्या changes आए है वो भी मैं आपको बताऊंगा next video में जिसका जो मैं review करेंगा दोस्तो realme c.71 का यहाँ पर latest software update का यहाँ पर फिलहाल मुझे यहाँ पर नहीं मिला है दोस्तो मैं भी realme 5i series यूज़ कर रहा हूँ लेकिन दोस्तो आपको यह देखने को मिल जागा जल्द ही 71 का latest version का officially rollout होना start हो चुका है तो दोस्तो other country में तो मिल चुका है लेकिन यहाँ भी दोस्तो जल्द ही मिलने वाला है इंडिया में भी तो बने रहेगा मेरे चैनल के साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया भी तक तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और दोस्तो बिल आइकन को प्रेस करेजगा हमारे latest वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए तो मिलते हैं दोस्तो नेक्स्ट वीडियो में